नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल पे। आशा करती हूँ आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, खुश होंगे। आज का विषय जो मैं आप लोगों के बीच लेकर के आई हूँ वो ये है कि भारतीय विद्यार्थी जो यूके की यूनिवर्सिटी में पढ़ना चाहते हैं और सितंबर 2020 इंटेक में आना चाहते हैं, तो वो क्या पढ़ने के लिए यहाँ पे आएँ या ना आएँ और क्या सिचुएशन है यहाँ यूके में, तो उसी के बारे में मैं यहाँ पे रहती हूँ और मैं यहाँ विद्यार्थी रही हुई हूँ। मैंने यहाँ पे बैचलर से लेके पीएचडी की हुई है, तो मैं आप लोगों के साथ में अपना जो थोड़ा जो एक्सपीरियंस है वो शेयर करना चाहती हूँ। मैं ये इंडिया से आने वाले स्टूडेंट्स को ये कहना चाहूँगी कि आप सोच समझ कर निर्णय लेना, क्योंकि यहाँ हालात बहुत ही अच्छे नहीं हैं। तो आप बेहतर यही रहेगा कि कोई डिस्टेंस लर्निंग कोर्स में एनरोल हों और आप वॉच करते रहें। जब लगे कि यहाँ पे सिचुएशन अच्छी दिख रही है तब आप कोई कंक्रीट डिसीजन लेना फॉर्म फिलिंग का या या यहाँ पे इमिग्रेट करने का। और जो स्टूडेंट यहाँ पे इंडिया से आए हुए हैं और लॉकडाउन के हालात में अपने आप को अगर कोई भी तरह से वो कहीं भी उनको कोई डिफ़िकल्टी महसूस हो रही हो तो यहाँ पे काफ़ी हेल्प ग्रुप्स हैं, स्टूडेंट यूनियन से संपर्क करें। और यूनिवर्सिटी की भी एक सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। यहाँ की गवर्नमेंट ने लिखा हुआ है कि वो सभी इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को मदद रूप हों, इसलिए जो भी कोई इंडिया से आया हुआ है, अगर उनको कोई भी फाइनेंशियल हार्डशिप है या एकोमोडेशन की प्रॉब्लम हो या कोई एजुकेशन रिलेटेड प्रॉब्लम है या कोई इमोशनल इश्यू हो, तो आप लोग ज़रूर यूनिवर्सिटी के साथ संपर्क करें। और मैं कहूँगी कि आप Indian high commission, Indian embassy से संपर्क करें। इंडियन हाई कमीशन के पास काफ़ी list of organisation, business, individuals जो ऑफ़र करते हैं सपोर्ट, उनकी लिस्ट होती है। तो वो अगर आपको कोई फाइनेंशियल हार्डशिप है तो गवर्नमेंट ने कहा हुआ है कि स्टूडेंट्स को मदद करनी चाहिए, तो वो ज़रूर आपको कोई ना कोई हेल्प बताएंगे। और कोई अगर एकोमोडेशन या रेंट की प्रॉब्लम है तो फ्लेक्सिबिलिटी गवर्नमेंट ने कही हुई है कि आप इन स्टूडेंट्स को के प्रति आप फ्लेक्सिबल रहना, अगर उनकी ट्यूशन फ़ी नहीं है या रेंट की कोई भी एक्सपेंसेस की प्रॉब्लम है तो आप हार्डशिप फंड यूनिवर्सिटी की होती है, चाहे वो पब्लिसाइज़ करें या ना करें, तो डायरेक्ट यूनिवर्सिटी से आप मिलें या डायरेक्टली उनसे बात करें कि अगर आपको कोई हार्डशिप है तो वो आपको ज़रूर मदद करेंगे। यहाँ की यूनिवर्सिटी आपको ज़रूर ज़रूर मदद करेगी। आपको कोई इमोशनल इश्यू हो तो काउंसलिंग भी मिल सकती है, तो आप ज़रूर जाएं और हेल्प जो अवेलेबल है उसको यूज़ करें। तो आप अगर कोई भी दिक्कत है आपको तो आप स्टूडेंट यूनियन से संपर्क करें, यूनिवर्सिटी को जो इंटरनेशनल ऑफिस के साथ संपर्क करें और अपनी जो सपोर्ट ग्रुप है उनसे डिस्कस करें अपने प्रॉब्लम, और हेल्प यहाँ पे अवेलेबल है तो उसका आप डेफिनेटली उसका बेनिफिट लें। और जो भी स्टूडेंट्स अगर इंडिया से यहाँ आना चाहते हैं तो मैं उनको यही कहूँगी कि अभी हालात इतने अच्छे नहीं हैं, तो आप सोच समझ करके प्लान करें ये डिसीजन लेने का कि आप यहाँ पढ़ें ये साल सितंबर 2020 में, या फिर उसको थोड़ा आप गैप दें। तो मेरी ये बातें सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.